दर्शकों को एक निमंत्रण है। दिनांक 24 नवंबर रविवार यानी कल 2024 श्री कृष्ण मेमोरियल हॉल में परम प्रेममय श्री श्री ठाकुर अनुकूल चंद जी का जिला स्तरीय Patna जिला स्तरीय शुभ एक सौ सैंतीसवां जन्म महोत्सव मनाया जा रहा है। ये मैं सभी दर्शकों को इसके माध्यम से एक निमंत्रण दे रहा हूँ। श्री कृष्ण मेमोरियल हॉल के जो प्रोग्राम की जो सूची है वो इस प्रकार है। सुबह का प्रार्थना सुबह छः बजकर के पाँच मिनट है, उसके बाद संगीतांजलि का आयोजन है।
बैच। नमस्कार, आप News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। श्री श्री ठाकुर अनुकूलचन्द्र जी महाराज जी का इस बार एक सौ सैंतीसवां वार्षिकोत्सव मनाया जा रहा है। यह bihar में नहीं बल्कि कई राज्यों में इनका जो है महोत्सव मनाया जा रहा है। इसी क्रम में हमारे साथ बात करने के लिए हैं सत्संग bihar के सदस्य डॉक्टर संदीप कुमार। सर, इस बार क्या कुछ अलग है और ये वार्षिकोत्सव मनाने के पीछे का उद्देश्य क्या है?
News4Nation पे सभी दर्शकों को एक निमंत्रण है। दिनांक 24 नवंबर रविवार यानी कल 2024 श्री कृष्ण मेमोरियल हॉल में परम प्रेममय श्री श्री ठाकुर अनुकूल चंद जी का जिला स्तरीय Patna जिला स्तरीय शुभ एक सौ सैंतीसवां जन्म महोत्सव मनाया जा रहा है। ये मैं सभी दर्शकों को इसके माध्यम से एक निमंत्रण दे रहा हूँ। श्री कृष्ण मेमोरियल हॉल के जो प्रोग्राम की जो सूची है वो इस प्रकार है। सुबह का प्रार्थना सुबह छः बजकर के पाँच मिनट है, उसके बाद संगीतांजलि का आयोजन है। उसके पश्चात अल्पाहार और दिन भर मेडिकल कैंप की व्यवस्था है, जिसमें यहाँ के Patna के बहुत सारे डॉक्टर्स, पैरामेडिकल्स लोग, सब लोग की मदद से हम लोग लोगों को विभिन्न बीमारियों के प्रति जागरूक करेंगे। कुछ जांच जो नेसेसरी इन्वेस्टिगेशन स्क्रीनिंग के लिए होती है, इसमें sugar, pressure, liver function test, bone density और चेस्ट से सांस संबंधी जांच, ये सारी जांच की सुविधा वहाँ पे रहेगी। ये प्रोग्राम दिन में दस बजे से दोपहर तीन बजे तक चलता रहेगा। इस दरमियान में दस बजे धर्म सभा और युवा सत्संग सम्मेलन स्टार्ट होगा। सारे धर्म सभा और युवा सत्संग सम्मेलन युवा वर्ग ही संपादित करेंगे। उस तत्पश्चात चिकित्सक सम्मेलन का समय है। चिकित्सक सम्मेलन लगभग ढाई से साढ़े तीन बजे है और उसके बाद मातृ सम्मेलन है। शाम का प्रार्थना जो है वो पाँच बजे के चार अंठावन में पाँच बजे है और अंत में सांस्कृतिक कार्यक्रम के साथ इस जन्म महोत्सव का समापन होना है। श्री श्री ठाकुर अनुकूल चंद्र जी की जो बात है वो पूरे मनुष्य जाति के लिए बात है। आज मनुष्य का अस्तित्व खतरे में है। एक राष्ट्र दूसरे राष्ट्र के प्रति, एक प्रांत दूसरे प्रांत के प्रति, एक जाति दूसरे जाति के प्रति विद्वेष भावपूर्ण एक लड़ाई चल रही है। वर्चस्व की लड़ाई है, अस्तित्व की लड़ाई है। एक घर में ही अस्तित्व की लड़ाई में हम लोग एक परिवार के दो सदस्य भी आपस में लड़ रहे हैं। तो ठाकुर जी को हम लोग परम प्रेम में बोलते हैं। प्रेम का संदेश लेकर के पूरे दुनिया में एक जहाँ जहाँ भी विरोध है वहाँ पे सामंजस्य को स्थापित करने, धर्म की स्थापना और जीवन वृद्धि की, अस्थि वृद्धि की स्थापना का जो तुक उन्होंने दिया है, जो कौशल दिया है, उस कौशल को हम लोग जन्म महोत्सव के माध्यम से, सत्संग के दैनंदिन महोत्सव से उनकी बातों को पूरे लोगों तक हम लोग पहुंचाते हैं। ठाकुर जी की बात है, धर्म की बात कहते हैं कि इस धर्म में सभी बचते बढ़ते संप्रदाय को धर्म न कहते, यानी सभी के बचने और बढ़ने का हर मनुष्य, हर जीव अपने रक्षा चाहता है और अपनी संवर्धना चाहता है। ये रक्षा और संवर्धना के लिए ही जो किया जाए वो ही है धर्म। That which uphold our existence is dharma, ये श्री ठाकुर जी का कहना है। और धर्म को आचरण की वस्तु है, ये हमारे लिए हमारे मटेरियलाइज फॉर्म में होने चाहिए, हमारे किताबों में या अनुष्ठान तक ही सीमित नहीं होना चाहिए। तो इसको हम लोग धर्म, धार्मिक होने के लिए कार्मिक होना है और सही दिशा पाने के लिए हमें कैसे इष्ट के प्रति युक्त होना है, गुरु के प्रति युक्त होना है, इसका तुक और इसका कौशल हम लोग बात करेंगे। आज के युवा वर्ग जो बहुत सारे सत्संग, धर्म, इन सबों को हमारे एक सामाजिक मान्यता के बदौलत थोड़े से दूर हो गए हैं। एक आम धारणा बनी हुई है कि जो धर्म की बात करना, सत्संग की बात करना जीवन के अंतिम पड़ाव में होना है, लेकिन हमें ज़िंदगी की दिशा, जो मैप, रोड मैप होना चाहिए, वो हमको शुरू में ही मिलना चाहिए। यही श्री ठाकुर जी की फॉर, फॉर्मूला है कि हम अस्थि वृद्धि का अगर तुक जानना चाहते हैं तो तीन चीज़ों पर उन्होंने जोर दिया है, दीक्षा, शिक्षा और विवाह। ये तीन चीज़ अगर अच्छा रहेगा तो हम एक उन्नत राष्ट्र, उन्नत पूरे विश्व को हम एक ऊर्ध्वमुखी, उन्नयनमुखी रथ के पथ पर ले जा सकते हैं। यही बात है श्री ठाकुर जी की, पूरे जीव जाति की बात है, पूरे मनुष्य जाति की बात है।
आपने तो बहुत अच्छे तरीके से बताया, लेकिन गुरु हमारे जीवन में क्या महत्व रखते हैं, क्यों जरूरी है?
देखिए, कहा कहते हैं गुरु बिन ज्ञान नहीं होता है। हम लोग गुरु का अर्थ ही है जो अंधेरे से प्रकाश की तरफ हम लोगों को लेकर के चले जाए। और हम लोग सौभाग्यशाली हैं, साक्षात पुरुषोत्तम हम लोगों को गुरु के रूप में मिले हैं। और गुरु के माध्यम से हम, हमारी जब श्रद्धा होती है उनके प्रति, जब प्रेम होता है हमारे प्रति, तो श्रद्धा और प्रेम ही हमें ज्ञान दिलाता है। केवल किताबी ज्ञान से बात नहीं बनती है। संगात संजायते श्रद्धा, संग से श्रद्धा होती है और श्रद्धावान लभते ज्ञानम, श्रद्धा से ही ज्ञान होता है। हमारे ऋषियों मनीषियों ने ऐसा ही कहा है। और हम देखते हैं कि जब भी हम संग करते हैं, गुरु सा का संग करते हैं, तो जो चीज़ें हमें बहुत क्लिष्ट नज़र आती हैं वो चीज़ें स्पष्ट हो जाती हैं। गुरु हमारे अंदर की जो क्षमता है, जो सुप्ता अवस्था में होती है, जो डॉर्मेंट में होती है, उसको पोटेंट बना देते हैं, उसको और जागृत कर देते हैं। मेरे ठाकुर जी हर एक व्यक्ति के वैशिष्ट्य को वैशिष्ट्य को पुरुष के वैशिष्ट्य को पुरुष के अनुसार, स्त्री, माँ, बच्चे सबके वैशिष्ट्य को उसके अनुसार, अमुक जाति को उसके उस कल्चर को ट्रेडिशन को फॉलो करते हुए, दूसरी जाति को उसके कल्चर के ट्रेडिशन को फॉलो करते हुए कि उसको कैसे उन्नत और बनाया जाए, कैसे और उसको पुष्ट किया जा सके, जिसमें अपने पूर्व पूर्वजों के प्रति श्रद्धा हो और हमारा आगे आने वाला जनरेशन और भी हर दिशा से सर्वांगीण विकास के साथ ऊर्ध्वमुखी जीवन को, जीवन का उपभोग कर सके। इसी के लिए ज़रूरत है गुरु की।
एक सवाल यह भी है कि बहुत सारे संत महापुरुष जो हैं अभी हिंदू राष्ट्र बनाने की बात कर रहे हैं, उसमें बढ़ चढ़ के युवा भाग ले रहे हैं। युवाओं को किस तरह से जुड़ना चाहिए? एक युवा जैसे हाथों में पताखा लिए नारेबाजी करते, या फिर ये एक युवा ऐसे जो कि अपने आ, अपने भी और आसपास के लोगों को में भी एक अच्छा संदेश।
सत्संग को श्री श्री ठाकुर जी ने कहा है community of lovers of existence, मैंने सत्ता या अस्तित्व के वृद्धियों का जो लोग चाहते हैं वो उनका समुदाय। ये यहाँ सत्संग ना हिंदुस्तान, पाकिस्तान, रसिया कुछ नहीं समझता। मनुष्य कहाँ कहीं भी हो, वो मनुष्य क्या चाहता है? मनुष्य चाहता है बचना, मनुष्य चाहना, मनुष्य चाहता है बढ़ना। लेकिन अपने बचने अपने बढ़ने के लिए क्रम में अगर हम दूसरे को मारते हैं तो ये धर्म का पालन नहीं है। अपने बचने अपने बढ़ने के लिए अगर साथ साथ अगर हम दूसरे के भी बचने बढ़ने का मार्ग प्रशस्त करते हैं तो यही हमारा धर्म का पालन है। जिस दिन ये बात विश्व में पूरे उस पटल के लोग समझ जाएंगे, इसका कुछ भी अंश हम अगर पालन कर पाते हैं तो सारा वैर वैमनस्य आगे वर्चस्व आगे बढ़ने की जो आज एक होड़ लगी हुई है, ज़मीन हड़पने की होड़ लगी हुई है, संप्रदायगत विरोध इतना पूरा जो चरम पर है, इस सब का समाधान निकल जाएगा। ठाकुर जी ने कहा है कि कहीं भी कोई प्रॉफिट के विरुद्ध कहीं विभेद नहीं है, एक एक का ही एक को मानने से ही सबके मानना हो जाएगा। एक की अवज्ञा करने का मतलब उन सबों की अवज्ञा करना है। इसलिए सारे प्रॉफिट्स जो हैं वो अलग-अलग समय के अनुसार से, स्थान काल पात्र के अनुसार से जो लोग उन्होंने जीवन के वृद्धि का ही तुक दिया है, उस, उसको, उस कौशल को उस समय के अनुसार से उन्होंने दिया, उसको हम आगे के जो समय होंगे, जो भविष्य होगा, उसमें हम कैसे और उस चीज़ को सुदृढ़ ढंग से पालन कर सकते हैं, ये हम ठाकुर जी के प्रति जब आनत होते हैं तो हम देखते हैं। जो एक राम भक्त है वो कृष्ण भक्त भी होता है, जो कृष्ण भक्त है वो शिव भक्त भी होता है। कहीं शैव में, शाक्त में, वैष्णव में कहीं कोई द्वेष की बात नहीं, हिंदू और मुस्लिम में भी कहीं द्वेष की बात नहीं। ठाकुर जी ने वो, वो कहा ही है कि राम कृष्ण रसूल में विभेद करते हुए एक ही है, क्या वे नहीं जानते? उद्देश्य क्या है? उद्देश्य मानव जाति का कल्याण।
बहुत बहुत शुक्रिया विशेष बात करने के लिए। तो आपने सुना कि क्या कुछ कहना था सत्संग विहार के सदस्य डॉक्टर संदीप कुमार का। इन्होंने बहुत अच्छी अच्छी बातें बताई है। इस खबर को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि आगे आने वाले जो हमारा जनरेशन है, जो हमारा पीढ़ी है, वह भी कुछ सीख सके और गुरु हमारे जीवन में क्या महत्व रखते हैं, इन तमाम चीज़ों पर सर ने बहुत अच्छी जानकारी दी है। इस खबर बस इतना ही, बने रहिए News4Nation के साथ। धन्यवाद।